So hey hello everyone, good evening. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। So welcome to my channel quick and easy recipe with anjali. So I am back here with new recipe जो कि है mix veg ki curry, mix veg ki sabji है। mix veg ki sabji तो हर किसी को पसंद आती है, ऐसा नहीं है कि सब्जी हर किसी को पसंद नहीं आती है। आपके घर में जो भी वेजिटेबल्स है उसको एक जगह मिला के सारी सब्जियों को मिला के बना देना, उसी को बोलते हैं mix veg ki sabji. तो डिपेंड इस पे करता है कि आप इस सब्जी में क्या-क्या डाल रहे हो। अगर आप mix veg ki sabji बना रहे हो तो उसमें भी ना बहुत चुन के सोच समझ के डालना पड़ता है कि कौन सी सब्जी से mix veg ki sabji का स्वाद है जो बढ़ जाएगा और कौन सी सब्जी उसमें डालने से स्वाद जो है वो बिगड़ भी सकती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे mix veg ki sabji बहुत ही प्लेन और सिंपल तरीके से आप लोग को मैं यहाँ पे वीडियो में बताऊँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसको बनाना कैसे है मैं आप लोग को बता देती हूँ। तो यहाँ पे हमने टमाटर, प्याज, जीरा और प्याज ले लिया है। प्याज आप लोग देख सकते हैं मैंने दो कटोरी में लिया है, ठीक है। और अदरक लहसुन का पेस्ट है और मिक्स वेज की है। आप लोग मिक्स वेज में अपने हिसाब से आप लोग सब्जियाँ ले सकते हैं। और यहाँ पे नमक, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, सब्जी मसाला, कस्तूरी मेथी है और कुटी हुई धनिया है। आप लोग कुटी हुई धनिया की जगह धनिया पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक पैन में आप लोग अपने हिसाब से जो भी आप कुकिंग ऑयल खाते हैं वो आप लोग ने ले लेना है। और उसके बाद इसमें हम लोग थोड़ा सा प्याज जो है ना, प्याज को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे। उससे क्या होता है ना, प्याज का जो स्वाद है थोड़ा सा बदल जाता है, थोड़ा सा भून जाता है तो अच्छा लगता है। तो प्याज भून जाने के बाद यहाँ पे हमको निकाल लेना है। और साथ ही जो हमारे मिक्स वेजिटेबल थे उनको भी मैं यहाँ पे थोड़ा सा रोस्ट कर ले रही हूँ। इससे क्या है ना, सब्जी का जो स्वाद है वो बढ़ जाएगा और कलर भी ना बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हल्दी, मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा मैं मैगी मसाला डाल के वेजिटेबल्स को जो है हमारी mix vegetable ki sabji जो है मैं उनको थोड़ा सा भून ले रही हूँ। आप लोग ना यहाँ पे थोड़ा सा ना ध्यान रखना कि इसमें मैंने शिमला मिर्ची, पत्ता गोभी नहीं डाला है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है शिमला मिर्च और पत्ता गोभी डालने से ना मिक्स वेज का जो स्वाद है वो बिगड़ जाता है, अच्छा नहीं लगता है। अगर आप लोग को टेस्ट पसंद है तो आप लोग डालें, ठीक है। तो यहाँ पे वेजिटेबल हमारी जो है थोड़ी सी फ्राई हो गई थी, भून गई थी, तो मैंने उनको अलग निकाल दिया है। और यहाँ पे प्याज जो है, प्याज भी हम लोग थोड़ा सा भून लेंगे। ये जो मैं प्याज अभी भून रही हूँ मैं इनको वेजिटेबल में यूज़ करूँगी और जो मैंने पहले भूना था हमको उनको मिक्सी में पीस लेना है, ठीक है। टमाटर और प्याज जो है वो मिक्सर में अच्छे से बारीक उसको पीस लेना है, पेस्ट बना लेना है। उसके बाद पैन में थोड़ा सा आप लोग अपने हिसाब से तेल ले ले, उसके बाद उसमें जीरा डाल देना है। जीरा डालने के बाद अदरक लहसुन का जो पेस्ट है उसमें थोड़ा सा मैंने पानी मिला के इसमें डाला है और डालते से ही ढक देना है, बहुत ज़्यादा वो उड़ता है, ठीक है। और साथ ही जो हमने पेस्ट बनाया था टमाटर का और प्याज का जो पेस्ट था वो भी इसमें ऐड कर देना है और बहुत अच्छे से ना भून लेना है। आप लोग ना थोड़ा सा कोशिश करें यहाँ पे ना तेल जो है ना वो कम ही यूज़ करना है, क्योंकि हमने तेल जो है इसमें बहुत ज़्यादा टाइम बार बार हमने तेल यूज़ किया है फ्राई करने के लिए। तो फिर वो बाद में जब सारी सब्जियाँ पक जाती है ना तो ग्रेवी में बहुत ज़्यादा तेल आ जाता है, ठीक है? तो इसलिए सोचा मैं आप लोग को पहले ही बता देती हूँ। और मसाले यहाँ पे थोड़े से हमारे पक गए थे तो उसके बाद ऐड कर देना है ड्राई पाउडर के जो जो भी हमारे मसाले थे वो हमने इसमें पूरा डाल के थोड़ा थोड़ा पानी मिला के एक साथ ही बहुत सारा पानी डाल के इनको मसालों को नहीं पकाना है थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और थोड़ा थोड़ा करके ढक ढक के इनको पकाना है। ढकने से जो है ना सब्ज़ी की जो ग्रेवी की जो तरी है ना, वो बहुत जल्दी ऊपर आ जाती है, ठीक है? थोड़ा थोड़ा आप लोग ने इसमें पानी डालना है और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। ढक ढक के ही पकाना है। ज़रूरी नहीं है आप लोग यहाँ पे गर्म पानी का यूज़ करो, मैंने इसमें ठंडा पानी का ही यूज़ किया है। आप लोग देख सकते हो तरी जो है ऊपर आ गई है, तेल जो है ऊपर दिखने लगा है। तो सही ये मसाले जो है इसकी ग्रेवी वो बन के तैयार है वेजिटेबल बिल्कुल डालने के लिए। तो सारी वेजिटेबल हमने इसमें डाल देनी है। जो हमने प्याज भी भूना था लास्ट में वो भी इसी में मिक्स कर देना है, ठीक है। सब्जियों को डालने के बाद बहुत अच्छे से इसको चला लेना है। यहाँ पे मैं आप लोग को एक बात बता देती हूँ, कुछ लोग कस्तूरी मेथी पहले डालते हैं और कुछ लोग बाद में भी डालते हैं। आप लोग की मर्ज़ी है, कभी भी डालो, टेस्ट वैसा ही आएगा। मैं यहाँ पे सब कुछ पहले ही डाल देती हूँ, ठीक है। एक ही साथ डाल देती हूँ, फिर बाद में भूल गए, ध्यान रहा नहीं रहा, इसलिए सारे मसाले निकालने के साथ ही मैं वो भी इसमें निकाल के रख देती हूँ प्लेट में और सारा एक साथ ही डाल देती हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सब्जियों को पका लेना है। मटर जो कि है अभी हमारे नहीं पके थे। मिक्स वेज की जो सब्जी होती है ना, सारी सब्जियाँ जो है वो थोड़ी सी कच्ची कच्ची अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपका मटर नहीं पकेगा ना तो वो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो कोशिश करना कि मटर थोड़े से पक ही जाने चाहिए। और यहाँ पे मैंने ऊपर से थोड़ा सा दो लहसुन डाल दिया है और दो हरी मिर्ची काट के डाल दिया है। आप लोग चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो नहीं डाल सकते हैं, ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी है। यहाँ पे जो मिर्ची और लहसुन डालने के बाद जो है वो गैस का फ्लेम जो है आपको ऑफ़ कर देना है। ग्रेवी आप लोग अपने हिसाब से जो है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं, डिपेंड इस पे करता है कि आप लोग कब खा रहे हो। अगर थोड़ा सा लेट खा रहे हो, जैसे कि एक घंटे से दो घंटे बाद खा रहे हो, तो ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा रखो, क्योंकि सब्जी जो कुछ सब्जी ऐसी होती है ना ग्रेवी सोख लेती है और mix veg की सब्जी बहुत ज़्यादा पानी पानी वाली अच्छी नहीं लगती है, सेमी ग्रेवी है अच्छी लगती है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा mix veg की सब्जी है वो एकदम बन के रेडी है खाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी गार्निशिंग की है, मैंने वाइट तिल होती है, सफ़ेद तिल, उसके साथ मैंने यहाँ पे थोड़ी सी गार्निशिंग की है। आप चाहो तो ऊपर से थोड़ा सा क्रीम भी डाल सकते हो, फ्रेश क्रीम होती है ना, वो क्रीम भी डाल सकते हैं। धनिया है आप लोग के पास तो आप लोग धनिया भी डाल सकते हो। यहाँ पे धनिया की बहुत ज़्यादा मारा मारी चलती है तो यहाँ पे जल्दी मुझे नहीं मिलती है धनिया। और ये जो तिल है ना, तिल का भी टेस्ट जो है इसमें बहुत अच्छा आता है। आप लोग चाहो तो कभी डाल के देखना।
अच्छा लगेगा। धनिया है तो धनिया डालें, नहीं है तो तिल डाल सकते हो। कोई अगर मेहमान को सर्व कर रहे हैं, गेस्ट को सर्व कर रहे हैं तो ऊपर से थोड़ा सा तिल डाल के सर्व करें, अच्छा लगेगा। तो आप लोग को मुझे बताना है कि आप लोग को मेरी ये mix veg ki sabji कैसी लग रही है। ठीक है, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही प्लेन और सिंपल तरीके से मैंने इसको बना के तैयार किया और यकीन मानिए आप लोग, बहुत ही सब्जी अच्छी बनी थी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। एक बार मेरी तरीके से भी बना के देखो और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।